नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं Sports Hour. भारतीय गेंदबाजों में हमेशा से स्पिन गेंदबाजों की तूती बोलती रही है। भारतीय स्पिन गेंदबाजों ने भारत और विदेशी दोनों ही पिचों पर भारत के लिए विकेट झटक कर भारत को जीत दिलाई है। लेकिन मौजूदा समय में भारत और इंग्लैंड के बीच खेली जा रही पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में भारत के स्पिनर गेंदबाज विकेट के लिए तरस रहे हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच हो चुके दो टेस्ट मैचों में भारत के लिए स्पिन गेंदबाजी का जिम्मा संभाल रहे जडेजा एक भी विकेट हासिल नहीं कर सके हैं। वहीं तीसरे टेस्ट में उन्होंने हसीब हमीद को बोल्ड कर इंग्लैंड को झटका दिया, लेकिन जडेजा का यह विकेट बहुत देर से आया। जडेजा के इस विकेट के बाद उन्होंने इस सीरीज में एक अनोखा कारनामा किया। भारतीय स्पिनर ने इस सीरीज में पहली बार कोई विकेट लिया। मौजूदा सीरीज में विपक्षी टीम के इकतालीस विकेट गिरने के बाद किसी भारतीय स्पिनर को कोई सफलता मिली है। अपना पहला विकेट लेने के लिए भारतीय स्पिनर को पहली बार इतना लंबा इंतजार करना पड़ा। वहीं हो चुके दो टेस्ट मैचों में जडेजा को कोई विकेट नहीं मिलने के बाद भी कप्तान कोहली ने Ashwin को मौका नहीं दिया। उन्होंने जडेजा पर तीसरे टेस्ट मैच में भी भरोसा दिखाया। हालांकि cricket के जानकार Virat Kohli के इस फैसले को बहुत बड़ी गलती मान रहे हैं। उनकी नजर में दो टेस्ट मैचों में फेल होने के बाद भी जडेजा को टीम में रखना ठीक नहीं है। साथ ही Ashwin टेस्ट के अनुभव गेंदबाज हैं और टेस्ट में चार सौ तेरह विकेट अपने नाम कर चुके हैं। उनको नजरअंदाज करना टीम को कहीं भारी ना पड़े। वहीं मैच की बात करें तो, तो भारत की पहली पारी अठहत्तर रनों पर सिमट गई। भारत के बल्लेबाज पहली पारी में अपना प्रभाव छोड़ने में नाकाम रहे। वह इंग्लैंड की गेंदबाजी के आगे ताश के पत्तों की तरह बिखर गए। वहीं भारतीय गेंदबाज भी अपना प्रभाव छोड़ने में नाकाम रहे।